Hello everyone, myself Neha Saxena और स्वागत है आपका मेरे channel home science knowledge by Neha Saxena में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पोषक तत्वों के बारे में। जी हाँ, जिन्हें हम न्यूट्रिएंट्स भी कहते हैं। पोषक तत्वों की जब हम बात करते हैं तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स, मिनरल्स, इन सभी का नाम तो आपने सुना ही होगा। परंतु जब हम ओवरऑल बेसिस पे बात करते हैं तो हमें अपनी डाइट के अंदर कुछ न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है और कुछ की रिक्वायरमेंट कम होती है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम देखते हैं तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट्स की रिक्वायरमेंट हमें प्रतिदिन ज़्यादा होती है। कार्बोहाइड्रेट की जब हम बात करते हैं तो 60 से 65 परसेंट तक हमें अपनी डाइट का कार्बोहाइड्रेट की रिक्वायरमेंट होती है। 20 से 25 परसेंट तक हमें फैट्स की रिक्वायरमेंट होती है। और प्रोटीन की बात करते हैं तो प्रत्येक व्यक्ति को अकॉर्डिंग टू उनके वेट के अकॉर्डिंग प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है। एग्जाम्पल फॉर अगर कोई पर्सन 55 केजी का है उसका वेट, तो उसके लिए रिक्वायरमेंट भी उसके अकॉर्डिंग ही होती है। क्लियर। नेक्स्ट हम बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट सी कि जो भी हम अपनी डाइट में ले रहे हैं, हमने जो कार्बोहाइड्रेट लिया उसमें अनाज, दालें, गेहूँ, मक्का, जौ, बाजरा, रागी, ये सभी चीज़ें इंक्लूड होती हैं। वहीं पे हम बात करते हैं हमारा प्रोटीन, दूध, दही, छाछ, पनीर, छेना, मावा, अंडा, मांस, मछली, ये सभी बहुत अच्छे स्रोत होते हैं इनके। नेक्स्ट हम बात करते हैं विटामिन्स के बारे में। तो लाल, पीली, हरी जितनी भी सब्जियां होती हैं इसमें विटामिन्स बहुत अच्छी मात्रा में उपस्थित होते हैं। और वाटर की जब हम बात करते हैं तो वो मिनरल से, न्यूट्रिएंट से भरपूर माना जाता है। ओवरऑल बेसिस पे जब हम देखते हैं तो जितने भी फैट्स एंड ऑयल्स होते हैं उसमें बेसिकली हमारा आता है घी, तेल, सरसों, चंबल, इन सभी का जो तेल होता है, मूंगफली का तेल, रागी का तेल, सभी उसमें इंक्लूडेड होता है। तो ये था आज का वीडियो। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। तो please subscribe my channel, share my video, like. Thank you so much.